अगर आपने भी श्रमिक कार्ड बनवा रखा है तो दोस्तों आपके लिए बड़ी खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों आपको बता दें कि 1 जनवरी 2022 से सभी श्रमिकों को हर महीने तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे। अब दोस्तों यह लाभ किस प्रकार से आप ले सकते हैं वह हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। साथ ही आपको वह लिस्ट भी दिखाएंगे जिन व्यक्तियों को यह लाभ मिलने वाला है। अगर आपके पास भी श्रमिक कार्ड है और आप लाभ लेना चाहते हैं तो आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं, कैसे आप यह लाभ ले सकते हैं, आपको क्या कार्य करना होगा, उसके बारे में हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि और भी व्यक्ति इसके बारे में जान पाएँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों केंद्र सरकार की तरफ से श्रमिकों के लिए कई योजनाएं चलाई गई हैं जिससे कि श्रमिकों की आर्थिक स्थिति में सुधार लाया जा सके। उन्हीं योजनाओं में से एक योजना है श्रमिक कार्ड योजना, जिसके माध्यम से श्रमिकों को रोजगार उपलब्ध ही नहीं कराया जाता, बल्कि दोस्तों और भी कई प्रकार की योजनाओं का लाभ दिया जाता है जिससे कि वह अपनी आर्थिक स्थिति को सुधार सकें। असंगठित क्षेत्र में रहने वाले सभी श्रमिक यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं, बस आपके पास श्रम कार्ड होना चाहिए। अगर आपके पास श्रम कार्ड है तो दोस्तों आप कई प्रकार की योजनाओं का लाभ एक साथ उठा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कौन ले सकता है यह लाभ। तो यहाँ पर आपको बता दें, असंगठित क्षेत्र में रहने वाले सभी व्यक्ति यह लाभ ले सकते हैं, जैसे कि छोटे और सीमांत किसान, भूमिहीन किसान, मजदूर जो दूसरे की खेतों में जाकर मजदूरी करते हैं, मछुआरे, पशुपालक, ईंट भट्टे पर कार्य करने वाले, पत्थर तोड़ने वाले और दोस्तों पैकिंग करने वाले, निर्माण और आधारभूत संरचनाओं का कार्य करने वाले, चमड़े का कार्य करने वाले, बुन बुनकर, सफाई कर्मचारी, घरेलू कामगार, सब्जी बेचने वाले, फल बेचने वाले सभी असंगठित क्षेत्र के यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं।
अब दोस्तों, यहाँ पर आपको यह लाभ कैसे मिलेगा उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। देखिए, जिन व्यक्तियों ने श्रमिक कार्ड बनवाया हुआ है वह हर महीने तीन हज़ार रुपये प्राप्त कर सकते हैं। यह लाभ लेने के लिए व्यक्ति के पास श्रमिक कार्ड होना अनिवार्य है। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन के अंतर्गत यह लाभ आपको दिया जाएगा। यानी कि अगर आपके पास श्रमिक कार्ड है तो आपको प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना में आवेदन करना होगा, जिसके अंतर्गत आपको हर महीने तीन हज़ार रुपये मिल सकते हैं। यह लाभ लेने के लिए श्रमिक की जो आयु होनी चाहिए वह 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए, तभी वह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वहीं आपको बता दें कि यह लाभ लेने के लिए श्रमिक को हर महीने पचपन रुपये से दो सौ रुपये तक भी जमा करने होंगे। यानी कि दोस्तों, आपको हर महीने इन्वेस्ट करना होगा, तभी आप यह लाभ ले सकते हैं। मान लीजिए अगर आपकी आयु 18 वर्ष है और आप 18 वर्ष की आयु में आवेदन करते हैं तो आपको हर महीने पचपन रुपये देने होंगे। दोस्तों, अगर आपकी आयु 40 वर्ष है तो आपको यहाँ पर दो सौ रुपये हर महीने देने होंगे। या फिर आपकी आयु 25 वर्ष है, 30 वर्ष है, 35 वर्ष है तो आपको उसी प्रकार से यहाँ पर हर महीने पैसे जमा करने होते हैं, तभी आपको हर महीने सरकार तीन हज़ार रुपये देती है। यह लाभ आपको तभी मिल पाता है जब 60 साल की उम्र हो जाती है, यानी कि 60 साल की उम्र होने के बाद ही लाभार्थी को तीन हज़ार रुपये पेंशन के रूप में मिल पाते हैं। अब दोस्तों, यहाँ पर यह लाभ लेने के लिए आपको आवेदन करना होगा और आवेदन के लिए आपको कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेजों की भी आवश्यकता होगी। अब वह दस्तावेज कौन से हैं उसके बारे में आप यहाँ पर जान सकते हैं। Passport size photo, bank account passbook, ID card, Aadhaar card, आयु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र। देखिए दोस्तों, आपका यहाँ पर आय प्रमाण पत्र भी होना अनिवार्य है। और दोस्तों, आपका मोबाइल नंबर भी आपके पास होना चाहिए, तभी आप यह लाभ ले सकते हैं। तो ये सभी दस्तावेज आपके पास होने चाहिए। और दोस्तों, अगर आप लाभ लेना चाहते हैं तो आप किसी भी नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जाकर यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात तो यह है कि दोस्तों, अगर यहाँ पर लाभार्थी की मृत्यु हो जाती है तो 50% लाभ उनके नॉमिनी को दिया जाएगा, इनके उनकी पत्नी को पेंशन दी जाएगी। सपोज दैट यहाँ पर अगर श्रमिक की मृत्यु हो जाती है और उनको हर महीने तीन हज़ार रुपये मिल रहे हैं तो तीन हज़ार रुपये का पचास प्रतिशत यहाँ पर हो जाता है पंद्रह सौ रुपये। तो पंद्रह सौ रुपये हर महीने उनकी पत्नी को मिलते रहेंगे। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल करिएगा, आप सभी के सवाल को जवाब दिया जाएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब चाहते हैं आपसे ज़्यादा, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।